हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ एकदम नई रेसिपी जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही झटपट बनकर तैयार होगी और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए हमें चाहिए यहाँ पर बेसन। ये एक कटोरी भर करके हम बेसन लेंगे। दो चम्मच इसमें करेंगे हम चावल का आटा का इस्तेमाल। इससे हमारा नाश्ता जो है एकदम से क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो इसकी जगह पे आप सूजी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक, यहाँ पर आधा चम्मच हम हल्दी डालेंगे कलर के लिए, आधा चम्मच यहाँ पर एक कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे भी कलर जो हमारा नाश्ता का बहुत ही अच्छा आएगा। और आधा चम्मच ही इसमें डालेंगे हम अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर से नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनेगा। और एक चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर, आधा चम्मच यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्च और आधा चम्मच ही हम इसमें डालेंगे कुटी हुई जीरा। ये भुना हुआ जीरा लिया है। और इसके बाद इसमें डालेंगे हमें हरा धनिया काट करके, ये बारीक काट करके डालिएगा। और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक घोल बना लेंगे। जिस तरह हम पकौड़े बनाते हैं हमें उसी तरह का घोल चाहिए यहाँ पर। और पानी हमें थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करना है, इसमें कोई भी लम्स नहीं पड़ने चाहिए। देखिए इसी तरह का हमें घोल चाहिए। इसको हम एक साइड रख देते हैं जिससे कि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाएगी। अब हमें चाहिए यहाँ पर 250 ग्राम के करीब बैंगन। ये हमने लंबे वाले बैंगन लिए हैं। इसका हम इस तरह से बारीक बारीक छिलका उतार लेंगे। सभी बैंगन का हमें इसी तरह से छिलका उतार लेना है। ऊपर से जो नाकू है इसका वो भी हम इसका कट कर लेंगे। इस तरह से हमें सारा छिलका उतार के इसको एक साइड रख देते हैं। सारी बैंगन का हमें इसी तरह से छिलका उतार लेना है। अब लेंगे हम एक बर्तन में पानी और इस तरह से हम इसके पतले पतले पीसेस कट करके इसको पानी में डीप करते जाएंगे, जिससे ये काली नहीं पड़ेगी। ये सारे बैंगन इसी तरह से हमने कट कर लिए हैं। इसको हम अच्छे से वॉश करेंगे। अब इसको पानी से निकाल लेते हैं और इसको हम एक टावल पे इस तरह से फैला देंगे। इस तरह पोंछ के लेना, इसमें पानी की मात्रा नहीं रहनी चाहिए, बिल्कुल सुखा लेना है हमें। यहाँ पर हमारे बैंगन अच्छे से सूख चुके हैं। अब चलते हैं हम बेसन की तरफ। यहाँ पर हमारा बेसन भी अच्छे से फूल चुका है। इसमें हम लेंगे ये बैंगन के पीसेस। इस तरह से सारे बैंगन के पीसेस को हम डीप कर लेंगे। और यहाँ पर हमने पहले ही तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। यहाँ पर तेल जो हमारा मीडियम गर्म है और गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे तलेंगे। यहाँ पर हमें ये नाश्ता इसी तरह से पका लेना है। एक बैच में जितने भी ये नाश्ते आ सकते हैं उसी तरह से पकाइए। किसी को पता भी नहीं चलेगा कि, कि आपने ये बैंगन से बनाया है। जिसे भी खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ ही करेगा। यहाँ पर हमारा एक बैच रेडी हो गया है। अब डाल देते हैं दूसरा बैच। यहाँ पर हमारा दूसरा बैच डाल देते हैं। इसी तरह से गैस की फ्लेम को याद रखिए, गैस की फ्लेम यहाँ पर हमें मीडियम ही रखनी है और मीडियम फ्लेम पर हमें इसे पकाना है, ये वरना तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और बाहर से ये ज़्यादा पक जाएंगे। इसी तरह से हमें सारे नाश्ते को पका लेना है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, हमारे सारे नाश्ते बनकर तैयार हो गए। किसी को पता भी नहीं चलेगा जिसको खिलाएंगे कि आपने ये बैंगन से बनाए हैं। ये इतने टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, bye.